11 दिसंबर से 17 दिसंबर था 7 ताहिक रासी भाई मेस रासी मेस रासी के लोगों के लिए दिसंबर का यह सतता आर्थिक मामलों में मिला जुला रहेगा आप अपने परिवार के सानिद्यों में काफी रिलेक्स भी महसूस करेंगे इस सफ्ता अगर आप वपीस या कारोबार के काम से बहार जा रहे हैं तो आपको लाब होगा और कारियप उन्ण होगे लेकिन अभी भी अधिक सफलता के इच्छुक रहेंगे इस सफ्ता परिवार के लिगों के साथ छुटी पर जाने की यूजना बन सकती है सफ्ता के अंत में कार्यक्षेत्रों में किसी समाचार को प्राप्तकर्मन्दु की हो सफ्ता है आर्थिक व्याई भी अधिक रहेगा और सफ्ता के अंत में किसी महला की मदद मिलेगी जिस वजह से आपके जीवन में सुपसमृद्धु के सुबसयोग बन सकते हैं आज का लकी नंबर है तीन और आपका सुब्रंग होगा लाल व्रुसब्रासी व्रुसब्रासी वालों के लिए कार्यक्षित्र में उत्तम स्थिती रहेगी और आपको सफ्ता की सरुवात में ही सुखद समाचार मिल सकते हैं आर्थिक मामलों में भी किसी बड़ेक मुजूर्थ की मदद से आपके जीवन में दनलाप के अच्छे चांस बन जाएंगे। सेहत में भी अच्छे सुदार इस सफ्ता मिलेंगे। लेकिन आपको और काम करने की जरुरत है। परिवार में एक नई सरुवात आपके जीवन में सुकुन लेकर आएगी। एवं मन प्रशन रहेगा। इस सफ्ता यात्रा ओध्वारा कुछ परेशानिया हो सफ्ती है। और आपका काम बढ़ सकता है। इन्हें टाल दे तो आपके लिए बेहतर होगा। आज का लकी नंबर है दो और आपका सुब्रंग होगा पीला। मितुन रासी वालों के लिए इस सफ्ता आर्थिक मामलों में समय अनुकुल है। एवं आप इस सफ्ता हर कार्य में मन चाही सफलता हासिल करेंगे। किसी पित्रु तुल्य व्यक्ती की मदद से जीवन में अनुकुलता रहेगी एवं दन वृद्धी होगी। इस सफ्ता आपको अपने परिवार में किसी मात्रु तुल्य व्यक्ती की मदद प्राप्त होगी। जिस वजह से जीवन में सुकसान्ती मेसूस करेंगे। इस सफ्ता की गई यात्राओं द्वारा भी सुखद परिडाम सामने आएंगे। यात्राओं के द्वारान काफी रिलेक्स होते जाएंगे। सफ्ता के अंत में किसी अप्वाओं को सुनकर मन डुखी हो सकता है। आज का लखी नमबर है छे और आपका सुख रंग होगा नारंगे। करकरासी करकरासी के लिए कार्यक्षित्र में उन्नती होगी। एवं आपके प्रोजेक्ट आपके लिए सुख परिडाम लेकर आएंगे। आपको अपने प्रोजेक्ट को सफल बनाने में किसी की मदद भी मिल सकती है। आर्थिक मामलों में फोकस की आवश्यक्ता है। तभी धन लाब बना रहेगा। इस अपता की जाने वाली विजनेश ट्रिप्स फायदे में रह सकती है। हालाकि यात्राओं के दौरान कभी-कभी ऐसा प्रतित होता है। कि स्थितियां आप पर अधिक हावी हो रही है। एवं आप अपने मन अनुशार परिडाम नहीं लापा रहे है। किसी प्रकार की हानी उठानी पड़ सकती है। इस सप्ता आपके अपने परिवार में किसी ऐसे व्यक्ति के साथ मद्वेद उद्पन हो सकते हैं। जिनकी रौबीली पर्शनालिटी है। सप्ता के अंत में कोई आपका अपना आपको दोखा दे सकता है। आज का लकी नंबर है चार और आपका सूब्रंग होगा हरार। सिह रासी सिह रासी वालों के लिए आर्थिक दस्टि कौन से समय अनुकूल है। एवं दनलाप की प्रबल स्थितियां बनेगी। इस सप्ता आपको निवेशों में सूप फल त्राप्त होंगे। कार्यक्षेत्र में उन्नती के सूप सयोग बनते जाएंगे। अपिस में किसी युवा की वजह से आपसी मदबेद पैदा हो सकते हैं। परिवार में खुश्या पाने के लिए आपको कापी मेनत करनी पड़ सकती है। इस सफता यात्राव द्वारा तभी सफलता हासिल होगी जब आप थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर निड़े लेंगी। सफता के अंत में अचानक से किसी प्रॉपटी को लेकर या फिर स्थान विशेश को लेकर कुछ परेशानी हो सफती है। कोई भी फ्यसला कापी सूद समझ कर चरूर ले। आज का लकी नमबर है तीन और आपका सुब्रंग होगा सफेग। कन्यारासी वालों के लिए या एक उत्तम सफता रहेगा। कार्यक्षित्रों में सफलता हासिल होगी। एवं साजेदारी में किये गए प्रोजेक्ट आपके लिए अधिक सफलता लेकर आ सकते हैं। इस सफता आप अपने प्रोजेक्ट की उन्नती को लेकर भी सकुन में रहेंगे। आर्थिक मामलों में भी सुतार होगा। इस सफता आपके लिए सुकसम्रुद्धी के सयोग बनेंगे। इस सफता की गई यात्राओं द्वारा विसे सफलता हासिल होगी। यात्राओं के द्वरान खुश भी रहेंगे। परिवार में सुकुन रहेगा एवं गिप्ट भी आपको मिल सकती है। सफता के अंत में किसी करीबी रिष्टे को लेकर मन असान हो सकता है। आज का लकी नमबर है साथ और आपका सुब्रंग होगा आस्मानी। तुलारासी वालों के लिए सफता आर्थिक मामलों में सफलता से भरा होगा और आप काफी रिलेक्स मैसूस करेंगे। आर्थिक मामलों में भी समय अनुकुल है एवं दनलाब रहेंगे। इस सप्ता आपके निवेसुद्वारा लाब होगा और आपके जीवन में सुकुनाएगा। सप्ता का उतार्द आपके लिए खास होगा। परिवार में किसी भी सदस्य की आर्थिक मदद आपको इस वीक करनी पड़ सकती है। किसी छोटी सी गलती की वज़ा से आपसी गलत फ्यमी भड़ सकती है। सप्ता के अंत में आप अपने प्रियजनों के साथ सुकद समय व्यतित करेंगे एवं मन भी प्रफूलित रह सकता है आज का लखी नंबर है आठ और आपका सुब्रंग होगा बादामी। व्रुष्चिक रासी व्रुष्चिक रासी वालों के लिए यह सप्ता आर्थिक मामलों में सुकून और सांती से बरा होगा। किसे एक्सपर्ट की मदद से उन्नती के मार्ग भी खुलते नजर आएंग यह सप्ता साजेदारी द्वारा सफलता प्राप्त करने वाला सप्ता रहेगा। आर्थिक दस्टी कौन से समय अनुकुल रहेगा और धनलग के सयोग किसी मात्रु तुल्य महिला की मदद से बनते जाएंगे। परिवार में आपसी प्रेम में वृद्धी होगी एवं एक नई सरुवात आपके जीवन में सुखद अनिगों लेकर आएगे। इस सफ्ता की गई यात्राओ द्वारा भी सूप्फल प्राप्त करेंगे और किसी बेहतर स्थान पर जाने का मन बना सकते हैं। सफ्ता के अंत में मन प्रशन रहेगा और आप खुस रहेंगे। आज का लकी नमबर है पांच और आपका सूब्रंग होगा मरून। दनुरासी दनुरासी वालों के लिए आर्थिक ममलों में इस सफ्ता का समय अनुकुल रहेगा। एवं दनलाब के कई अउसर आपको प्राप्त होते नजर आ रहें। कार्यक्षित्र में उन्नती होगी एवं मान्शमन बढ़ेगा। आपके प्रोजेक्ट आपके लिए सफलता के मार्ग खोलेंगे। एवं कार्यस समय पर पुर्णव होते जाएंगे। इस सफ्ता आपकी सेहत में भी अच्छे सुथार नजर आएंगे। आप कोई भी फैसला अपने मन की बात सुल कर ले तो आपके लिए बेहतर होगा। परिवार में सुख सम्रुद्धी के सुब सयोग बन रहे हैं। एवं आपसी फ्रेम भी बढ़ेगा। इस सफ्ता यात्राओं को टाल दे तो बेहतर होगा। सफ्ता के अंत में आपके जीवन में कई प्रकार के बदलाओं होंगे जो आपको सुख लाप प्रदान करेंगे। आज का लखी नमबर है एप और आपका सुख रंग होगा गुलावी। मकर रासी मकर रासी वालों के लिए या सफ्ता केरियर और रुपए पैसे के मामले में शांदार होगा। इस सफ्ता आप किसी नए प्रोजेक्ट की तरफ आकर सित हो सकते हैं। एवं आपका रुजान भी कुछ नया करने का होगा। आर्थिक मामलों के लिए भी या सफ्ता सूभ है। एवं दनलाब रहेंगे। आप अपने निवेश को अपने कंट्रोल में रखने में सक्षम रहेंगे। एवं दनलाब रहेगा। यात्राओं को इस सफ्ता के लिए टाल देने में ही बलाई है। सप्ता के अंत में आप अपने प्रियजनों के सानिध्य में सुखद समय व्यतित कर सकते हैं। आज का लकी नमबर है नौ और आपका सुब्रंग होगा गुलावी। कुंबर रासी कुंबर रासी वालों के लिए दिसंबर मैने का यह सप्ता पहले की तुल्ला में बेतर होगा और आपका मान प्रशन रहेगा। आपको इस सप्ता सुक्सम्रुद्धी प्राप्त होगी। कार्यक्षित्र में उन्नती होगी एवं साजेदारी में किये गए प्रोजेक्ट आपके लिए सुफल लेकर आएंगे। लेकिन फिर भी किसी बात को लेकर मन दुखी रहेगा। आर्थिक मामलों में व्याय अधिक होने से आप तनाव में आ सकते हैं। इस तरब ध्यान देने की आवश्यकता है। सफलता हासिल हो सकेगे। परिवार में किसी बड़े मुजुर्ग की मदद से जीवन में सुप सम्रुद्धी के सुप सययोग बनते जाएंगे। सफ्ता के अंत में आप नेट वर्किंग मूड में रहेंगे एवं पार्टी करते नजर आ सकते हैं। आज का लकी नंबर है पांच और आपका सुब्रंग होगा मरून। मिन्रासी मिन्रासी वालों को इस सफ्ता कार्यक्षित्र में सफलता हासिल होगी। और आप अपने प्रोजेक्षित्र की सफलता को देखकर काफी जोस में भी रहेंगे। आर्थिक मामलों में उन्नती होगी एवं धनलब रहेगा। कोट कचेरी के मामलों में भी आपको विजय प्राप्त होगी। परिवार में आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। इस सफ्ता की गई यात्राओं द्वारा सूप सयोग रहेंगे। एवं यात्राओं के द्वारान काफी रिलेक्स में असुस करेंगे। एक नई सरुवात आपके जीवन में आपसी प्रेम को सुरुदधर बनाएगी। सफ्ता के अंत में पाटी मूर में रह सकते हैं। आज का लखी नंबर है छे और आपका सूब्रंग होगा नीला। दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करके। पुरुपया इस चैनल पर आप नए आये हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें। और साथी बेल आइकोन को भी दबा दीजी। ताकि अस्त्रोलोजी से जुड़ी वीडियो की नौटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और कॉमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूले ताकि बगवान बोले नाथ 2024 में आपकी हर मनों कामना पूर्ण करेंगी। धन्यवाद हर हर महादेव।